Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं Review and Demo के साथ लेकर आई हूँ ये nisha henna, और आज मैं इसका Review Demo के साथ करूँगी वो भी, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे पिछले वीडियो में कि इसको यूज करने से हमारे हेयर वाइट तो नहीं होंगे, बाल झड़ेंगे तो नहीं, और भी कमेंट जैसे कि मेहंदी वॉश करने के बाद कलर निकलता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल नेचुरल हिना है। गाइस, अगर आपको वेडिंग फंक्शन में जाना है, आपके पास टाइम नहीं है, तो इसको लगा सकते हैं। आप और भी हिना अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि निपुर हुई, प्रेम दुल्हन है, और भी मेहंदी जिन्हें हम रात भर के लिए भिगोते हैं। ये जो हिना है बहुत ही अच्छी है और आपको ये इंस्टेंट रिजल्ट देती है। आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, मात्र तीस मिनट लगाइए और आपको जो हेयर पर जो कलर आएगा ना, बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और आप देखिए ज़रूर वीडियो लास्ट तक, क्योंकि मैं आपको पूरा रिजल्ट बताने वाली हूँ आज इस nisha mehndi का। और हाँ गाइस, मैंने पहले भी वीडियो अपलोड की है nisha mehndi की, जो वीडियो है तो उन्हें आप वॉच कर लीजिए, क्योंकि क्या होता है जो हमारे बालों का टेक्सचर होता है वो सबका अलग अलग होता है, किसी को किसी तरह से मेहंदी सूट करती है तो किसी को किसी तरह से। इसलिए आप बालों के अनुसार अपने बालों में मेहंदी को लगा सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत रूखे बेजान हैं, उनमें कोई चमक नहीं है, सिल्की नहीं है, तो आप जब भी nisha mehndi लगाते हैं तो उसमें अंडा ज़रूर ऐड करें। अगर आपको nisha mehndi लगाना पसंद है तो आप उसमें अंडा एक ज़रूर ऐड करें। और प्लस अगर आप कोई सी भी मेहंदी लगाते हैं, जैसे आपके पास बहुत टाइम है, आप रात भर के लिए भिगो सकते हैं, तो आप उसमें भी एक एग मिला सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है हमारे बालों के लिए, बालों को बहुत ज़्यादा सिल्की बनाता है। जैसे कि nisha mehndi हम बालों में लगाएंगे और इसका लगाने का क्या सही तरीका है, तो गाइस चलिए मैं बताती हूँ इस nisha mehndi का लगाने का सही तरीका, वो भी Review and Demo के साथ। ये जो निशा हेयर मेहंदी है मात्र ये आपको पंद्रह रुपये में मिल जाएगी आसानी से मार्केट में। मात्र पंद्रह रुपये में ही आप घर पर ही बड़ी आसानी से बालों में एक डार्क ब्राउन कलर कर सकते हैं, एक बरगंडी और एक डार्क ब्राउन कलर कर सकते हैं। अगर आपके बाल ब्लैक नहीं है तो अगर हल्का सा उनमें ना ब्राउन का टेक्सचर है तो आपके बाल डार्क बरगंडी हो सकते हैं। बिल्कुल भी घबराए नहीं इसको यूज करने से, आपके किसी तरह से हेयर वाइट नहीं होंगे, बाल झड़ेंगे नहीं, बाल डैमेज नहीं होंगे। बस ऐसा है जैसा कि मैं वीडियो में आपको बताऊं वैसे ही करके आप nisha mehndi बालों में लगाएं और वीडियो को प्लीज़ पूरा ज़रूर देखें। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है, आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं। बस आप इस nisha mehndi को काटिए और इस कटोरी में निकालिए। और हाँ, जो नॉर्मल चाय की पत्ती का जो हम घोल बनाते हैं ना, पानी बनाते हैं, उसी पानी से आपको इस, इसका पेस्ट बनाइए आपको, ठीक है। क्योंकि जो चाय की पत्ती का पानी होता है बालों को बहुत शाइनी करता है और साथ ही साथ हमारे बालों की ना लंबाई को भी बढ़ाता है। तो आज मैं इस तरीके से अपने बालों में इसे अप्लाई करूँगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसे लगा आज का वीडियो आपको। तो अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो ये जो निशा है मैंने इसको एक पैकेट लिया है, आप अपने हेयर के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है सादा चाय का पानी, इसमें कुछ भी नहीं मिलाया है, मात्र सिर्फ ना चाय की पत्ती उबाल कर इसका पानी बनाया है, तो सिंपल तरीके से बिल्कुल भी। तो ये इसमें आप धीरे धीरे करके चाय का पानी डालते जाइए और इसका पेस्ट बना लीजिए।
इसमें आप एक अंडा ज़रूर मिलाएं, फिर इसे अच्छे से पेस्ट को तैयार कर लें। आप इसमें एक अंडा ज़रूर डालें और फिर इसे अच्छे से इसका पेस्ट तैयार करें। अंडा से क्या होगा, हमारे बाल सॉफ्ट सिल्की एक बना देता है और एंड बालों का जो लुक है ना बहुत अच्छा आ जाता है। बाल बहुत जल्दी सिल्की होते हैं और साथ ही साथ हमारे बाल है ना सीधे स्ट्रेट होने लगते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा हिना पेस्ट तैयार हो गया है। तो इसको 10 मिनट के बाद हेयर पर अप्लाई करेंगे। पहले इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे, फिर हम अपने बालों पे इसे लगाएंगे। और लगाने से पहले आप अपने बालों बहुत अच्छी तरीके से कॉम कर लीजिए, जिससे जो हिना है अप्लाई करेंगे बालों पर अच्छे तरीके से लग जाए। और हाँ, हिना अप्लाई करने से पहले अपने बालों को वॉश कर लीजिए अच्छे शैम्पू से, तभी आप अपने बालों पे इसको अप्लाई कीजिए। तो गाइस आप देख सकते हैं कि nisha mehndi को ग्लव्स पहनकर ही लगाएं, क्योंकि जब इस मेहंदी को लगाते हैं तो हाथों पर बहुत ज़्यादा गहरा रंग आ जाता है। अगर ब्रश की सहायता से आप लगा सकते हैं तो लगाइए, वरना आप हाथों से ही लगा सकती हैं, क्योंकि इस तरीके से बहुत ही अच्छे से बालों में मेहंदी लग जाती है।
तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको बताया है बालों में डार्क ब्राउन कलर करने का।
तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ लाइक दीजिए, शेयर कीजिए। तो यह हमारी हिना लग चुकी है। इस तरह से फिर आपको अपने बालों में जूड़ा बना लेना है और एक घंटे के बाद आपको इसे वॉश कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं अपने हेयर को वॉश करने के बाद आपको यहाँ रिजल्ट दिखाती हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि बहुत अच्छा लुक एंड ग्लो और कलर भी आया है ये मेरे हेयर पर। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye. Thanks for watching my video.